प्रदेश का युवा सड़कों पर उतर चुका है। बीजेपी सरकार सत्ता में आ गई है और सरकार बना ली है, प्रचंड बहुमत से राजस्थान में जीत मिली है, लेकिन प्रदेश का युवा है कहीं ना कहीं असंतुष्ट नजर आ रहा है। हाल फिलहाल हम खड़े हैं शहीद स्मारक जयपुर में, जहां पर प्रदेश के विभिन्न अंचलों से आए हुए सैकड़ों हजारों की तादाद में यहाँ पे अभ्यर्थी बैठे हैं। अभ्यर्थियों का जो मांग है वो है राजीव गांधी योजना, जिसको बंद कर दिया गया अचानक बीजेपी सरकार में, और कांग्रेस सरकार में इन्होंने ये योजना लागू की गई थी। योजना को लेकर बंद करने को लेकर जो मांग है युवाओं की वो साफ साफ है कि बीजेपी सरकार ने वादे किए थे पचास हज़ार हर वर्ष नौकरियां दी जाएंगी, लेकिन अभी तक पहला जो नौकरी दी गई नहीं उससे पहले ही नौकरी छीन ली गई है इनसे। कुछ युवा हमारे साथ मौजूद हैं, अभ्यर्थी मौजूद है। सर, क्या पूरा मामला है, किस प्रकार देखते हैं?
देखिए, मामला ये है कि हमारा नाम था rajiv gandhiyuvamitra और हमारा काम ये था कि गांव-गांव, डांडानी जो अंतिम छोर पर जो अज्ञानी व्यक्ति है, जिसके जो लाभा लाभार्थी तो है, जिसके लिए योजनाएं बनी है, लेकिन उसको ज्ञान नहीं होने की वजह से मतलब वो लाभ नहीं ले पाता था, वो पिछड़ा हुआ लाभार्थी था। उस तक पहुंचने के लिए पिछली सरकार ने हम पाँच हज़ार बेरोज़गार युवाओं को लिया था और हमने बाकायदा हमारे एरिया बटे हुए हैं, नगर निगम के भी बटे हुए हैं, ग्राम पंचायतों के सब वाइज बटे हुए हैं। हमारा पूरा सिस्टम था और हमने हजारों लाभार्थियों को लाभ दिलाया है, जो घर घर जाकर तो हम पेंशन सत्यापन भी करते थे फ्री। युवा मित्र, जो ये मोदी जी की चाहे योजनाएं हो केंद्र सरकार की या राज्य सरकार की, सबके बारे में हम बताते थे। और अभी भी हम यहाँ जयपुर में बैठे हैं तो हमारे एरिया के लोगों के फ़ोन आ रहे हैं कि भाई साहब हमारे को उस योजना में मतलब जानकारी दो या उस योजना के लिए, तो हम क्या करें, हम मजबूर होकर यहाँ बैठे हैं। और आ, हमारी पहचान इस हमारे जो एरिया है उसमें यही है कि योजनाओं को बताने वाला या लाभ दिलाने वाला बंदा यही है। और हमारी वजह से आम आदमी का सरकारी ऑफिस तक आना जाना बंद हो गया था। किसी भी काम के को हम ऑन कॉल ऑन फोन से ही करवा देते थे।
बिल्कुल, युवा है लगातार अपनी मांग को लेकर अडिग है और धरने प्रदर्शन कर रहा है। सर, क्या पूरा मामला है, क्यों देखते हैं?
अ, सर नमस्कार, मैं ललित कुमार सालवी, rajiv gandhiyuvamitra उदयपुर डिस्ट्रिक्ट से हूँ। अ, सर 2021-22 से हमें राजीव गांधी युवा मित्रों को लगाया गया था और अभी फ़िलहाल अ, भाजपा की सरकार बनी है प्रदेश में और 22-23 में एक आदेश पारित हुआ है जिसमें कहा गया तुरंत प्रभाव से इनको हटाया जाए। तो सर हमारे साथ, हमारे 5000 युवा मित्रों के साथ ये धोखा क्यों? मैं अ, राजस्थान सरकार के माननीय मुख्यमंत्री भजनलाल जी से यही पूछना चाहता हूँ कि सर हम जो गवर्नमेंट की सरकार की योजनाएं थी वो आमजन तक पहुंचा रहे थे। हम ज़मीन लेवल पर हम काम कर रहे थे, तो हमारे साथ इतना बड़ा धोखा क्यों? आप आपकी सरकार बनी है, आपने वादा किया कि हम अढ़ाई लाख युवाओं को रोजगार देंगे, तो सर आपने रोजगार देने की बजाय पहला काम आपने रोजगार छीनने का किया है। तो सर इसका हमें जवाब चाहिए और हमें वापस जो हमारे आदेश हमें निकालने का पारित किया है आपने, उसे तत्काल प्रभाव से हटा के हमें वापस से एक बार हमारे कामों को देखा जाए और हमें वापस लगाया जाए।
बिल्कुल युवा है लगातार अपनी मांगों को लेकर अडिग है और धरना प्रदर्शन किए जा रहे हैं। युवा यहाँ पे कुछ और भी मौजूद है, अभ्यर्थी मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सर, क्या पूरा मामला है, किस प्रकार देखते हैं?
सर, ये मामला इस प्रकार है कि पाँच हज़ार युवा मित्र पूरे राजस्थान में लगे हुए थे। परसों रात को एक आदेश आया और पूरे पाँच हज़ार लोग बेरोजगार हो गए और इसका कारण बताया जा रहा है एक पार्टी विशेष का तमगा देना। पार्टी विशेष के लिए पहले भी काम नहीं कर रहे थे, एक विभाग के अधीन थे, योजनाओं का प्रचार कर रहे थे, वंचितों को उनका अधिकार दिला रहे थे। नए रिक्रूट छः महीने के लिए लिए थे साहब, उनको तीन महीने में छः महीने पूरे भी नहीं हुए, आधी रात को उनको बेरोजगार कर दिया गया। इसका जवाब सरकार को देना पड़ेगा, वापस सोचना पड़ेगा। आदरणीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि जिस संख्या में आज ये युवा बल आया है, ये बढ़ता जाएगा हर घंटे हर दिन। अभी राजस्थान के हर जिलों से बच्चे हुए इंटर्न निकल रहे हैं, यहाँ पर पहुँच रहे हैं। या तो आप अपना निर्णय वापस लो, सोचो इस पर, हमारा इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप इसका नाम चेंज कर दो, पर कम से कम नए साल पर ये बेरोजगारी का तोहफा हमें मत दो, क्योंकि रोजगार के लिए यहाँ आए थे। रोजगार से बड़ी बात हमारे लिए जनसेवा थी। हमने शुरू से जनसेवा का काम किया, बिना किसी पार्टी का प्रचार करते हुए, विभाग के अधीन रह के लोक कल्याणकारी योजनाओं को आम जन तक पहुँचाया, घर घर गए हैं, पूरे राजस्थान की धूल खा ली है सर। अब हमें ये प्रतिफल मिल रहा है तो ये कतई स्वीकार्य नहीं है।
बिल्कुल युवा जो है आक्रोशित है और वो अपनी अपनी मांगों को लेकर अडिग है। नए साल का तोहफा बेरोजगारी को लेकर नहीं देवें, ऐसा युवाओं का कहना है। एक अभ्यर्थी, महिला अभ्यर्थी भी शायद वो कैमरे के सामने आने से कतरा रही हैं। सर, क्या पूरा मामला है?
सर, हमें जो पाँच हज़ार लोगों को सरकार ने बेघर कर दिया है और जो हम मतलब कि लोगों तक घर घर तक जाकर योजना पहुँचा रहे थे और उनको बहुत लोगों को लाभ दिलवाया था। अब वो भी जो लोग वंचित रह गए हैं, अब उनको भी वो लाभ नहीं मिल पाया क्योंकि हम घर घर जाकर उस चीज़ों का लाभ दिलवाया था योजनाओं का। ये।
क्या रणनीति रहने वाली है? आपका प्रतिनिधिमंडल मिला है सीएमओ में जाकर, क्या उनको साफ साफ इनकार हो गया है सरकार द्वारा?
वो
जहाँ तक रणनीति की बात है, प्रतिनिधिमंडल जो विभाग के डायरेक्टर साहब उनसे भी मिला। डायरेक्टर साहब ने बोला कि ये सरकार का निर्णय है और डायरेक्टर साहब ने आश्वासन दिया कि सरकार जो भी आदेश देगी हम करेंगे। हमारी आगे की रणनीति यह है कि लोकतांत्रिक तरीके से शांतिपूर्वक हम हमारी बात रखें, क्योंकि लोकतंत्र में बात रखने का अधिकार सबको है। आज अब आधी रात को कोई भी आदमी बेरोजगार होता है, हम पाँच हज़ार नहीं है सब, हमारे पीछे पचास हज़ार हमारे परिवार के लोग हैं जो बेरोजगार हुए हैं। अब अब और सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि जिन लोगों को हमने योजनाओं का लाभ दिलाया, आने वाले समय में जो वंचित रह गए उनको ये लाभ अब कौन दिलाएगा? सबसे बड़े मुद्दे की बात यह है। अब वो अंतिम छोर पे बैठा व्यक्ति योजना का लाभ नहीं ले पाएगा, उसके लिए सेतु का काम हम करते थे। कोई भी आम आदमी सरकार के पास नहीं जा सकता।
तो अब ये चलता रहना चाहिए और लोगों को भी लाभ मिलता रहे और हमें भी रोजगार मिलता रहे, यही विनती है आदरणीय मुख्यमंत्री।
बिल्कुल मुख्यमंत्री सीएम bhajanlalsharma से युवा अभ्यर्थी जो यहाँ पे एकत्रित हुए हैं उनका साफ साफ निवेदन है, करबद्ध निवेदन किया है उन्होंने और साफ साफ ये भी संकेत दिए हैं कि हमारी जो मांगे हैं उन पर वापस एक बार पुनर्विचार किया जाए। विचार करते हुए जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है प्रशासन से शासन से, उसको सुधारा जाए, वापस बहाल की जाए वो योजना, राजीव गांधी मित्र योजना। कुछ और भी यहाँ पे लोग मौजूद है हमारे साथ, हम बात करने की कोशिश करें। सर, क्या पूरा मामला है, यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, प्रतिनिधि मंडल गठन कर दिया गया है।
सर, ये मामला यह है कि rajiv gandhi yuva mitra पिछले डेढ़ साल से घर घर जाके अंतिम छोर तक जो व्यक्ति बैठा था, जिसको योजनाओं का लाभ नहीं मिल रहा था, उसको लाभ, योजनाओं का लाभ पहुंचाने का काम कर रहा था। अब ये नई सरकार का गठन हुआ है, नई सरकार आते ही जो rajiv gandhi yuva mitra योजनाओं का लाभ दिलवा रहे थे उनको आते ही हटाने का आदेश जारी कर दिया है। मैं आपके चैनल के माध्यम से सीएम साहब से यही गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप एक तरफ तो प्रत्येक गांव के अंदर कैंपेन चला रहे हो संकल्प यात्रा के लिए, और उसमें आप योजनाओं का लाभ दिलाने की बात कर रहे हो, केंद्र सरकार की हो चाहे राज्य सरकार की योजना हो, और दूसरी तरफ आप इतने पाँच हज़ार युवा जो योज-, योजनाओं का लाभ दिला रहे थे, अंतिम छोर तक जो व्यक्ति बैठा था उसको योजनाओं का लाभ दिला रहे थे, उसको एकदम से आपने हटा दिया। हम भी तो वही काम कर रहे थे, हम भी तो योजनाओं का लाभ ही दिला रहे थे सर को, सर, सरकार को, लोगों को। तो मैं तो, मेरा कहना यह है कि हम लोग योजनाओं का अगर लाभ दिला रहे हैं तो हम कुछ गलत काम नहीं कर रहे। आप उन लोगों को जाके पूछो एक बार जिन्होंने इस योज-, हमारे माध्यम से योजनाओं का लाभ लिया है, उन, उनसे पूछो एक बार, अगर उनके आत्मा क्या बोलती है कि हमने काम किया है या नहीं किया है। सर ने तो आके, सीएम साहब ने तो आके हम लोगों को हटा दिया कि इन, इनको हटा दो, लेकिन ये भी तो वही काम कर रहे हैं ना, ये भी तो संकल्प यात्रा के माध्यम से लोगों को केंद्र सरकार की और राज्य सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने की बात कर रहे हैं ना, तो हम भी वही काम कर रहे थे। तो मैं तो यही कहना चाहता हूँ सीएम साहब से कि हम सब लोगों को वापस इस योजनाओं का जो पहले काम कर रहे थे वही काम हम वापस करेंगे और हमें वापस इस योजना के अंदर वापस लाया जाए।
बिल्कुल, एक महिला हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। मैडम, कहाँ से पहुँचे हैं आप यहाँ,
मैं तो सर जयपुर से ही हूँ।
क्यों इकट्ठा हुए हैं, क्या पूरा मामला है, क्या रणनीति रहने वाली है आगे, थोड़ा विस्तार से बता दें।
देखिए, ये रणनीति का तो मुझे पता नहीं है, लेकिन इतने सारे जो ये बेरोजगार कर दिए गए हैं युवा, ये सभी रोजगार की मांग कर रहे हैं। पाँच हज़ार युवाओं को एकदम से निकाल देना सरकार का ये निर्णय में बिल्कुल भी उचित नहीं लगता। मतलब बेरोजगार इतनी डिग्री है हमारे पास, लेकिन अब गवर्नमेंट हमें मजबूर कर रही है कि हम उस डिग्री के साथ क्या भूखे मर जाएं। हमारे परिवार हैं, बच्चे हैं। आने वाले नए साल में सरकार का ये दायित्व भी बनता था कि हमें खुशियाँ दी जाए, उन्होंने बल्कि हमें छोड़ा ही नहीं है। अब आप हमसे विकल्प पूछेंगे कि अब हम कहाँ जाएंगे, हमारे पास कोई विकल्प नहीं है। गवर्नमेंट बल्कि हमें विकल्प दे, सरकार हमारे लिए सोचना चाहिए। बताइए, अब कल को मेरे बच्चे मेरे से ही पूछेंगे, अगर मेरे घर में राशन नहीं है, मैं मैं अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पा रही हूँ, तो मेरे बच्चे मुझसे सवाल करेंगे, ना कि वो सीएम सर के पास जाएंगे कि हमारे घर में राशन क्यों नहीं है। आप बताइए, सरकार का दायित्व बनता है कि वो रोजगार दे, युवाओं को आगे बढ़ाए, ये देश से गरीबी मिटाना, लेकिन गरीब को हटाओ ये कहाँ का न्याय है? आप ही बताइए।
बिल्कुल, ये महिलाओं का कहना है कि गरीबी हटाना ज़रूरी है, लेकिन गरीबों को हटाओ ये कहाँ का न्याय है। इन्होंने साफ कहा है, चेतावनी साफ साफ देखी जा सकती है, उनके शब्दों में गुस्सा देखा जा सकता है, आंखों में जो आक्रोश है, जोश है, वो देखा जा सकता है। हालांकि हाल फिलहाल की बात की तो शांतिपूर्ण तरीके से ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी मांग को बहाल रखने के लिए जो योजना थी राजीव गांधी मित्र योजना, उसको बहाल रखने के लिए लगातार मांग की जा रही है शांतिपूर्ण तरीके से। तो और भी युवा जुड़ चुके हैं। सर, क्या नाम क्या है आपका, पहले बता
सर मेरा नाम नरपत भाटी है और मैं मेड़ता ब्लॉक से हूँ, नागौर से।
कहाँ से आए हो जी? क्या पूरा मामला, क्यों आए हो यहाँ पे?
देखिए, ये जो योजना है जो हमारी भर्ती कराई थी, इसमें एग्ज़ाम भी हुआ है और हमने इंटरव्यू देकर भी पास किया है। ऐसे हम लगे नहीं डायरेक्ट। पहली बात तो यह है, जब सरकार वसुंधरा सरकार थी, बीजेपी सरकार में ये भर्ती का यो, योजना का जो सुचारू रूप से चलाना था, लेकिन वो कर नहीं पाई, इसलिए कांग्रेस में ये भर्ती कराई गई। और आज हम दो साल हो गए नौकरी करते करते, आज अंत में ये हमें यही नोटिस मिला कि आपको बाहर निकाल दिया। क्यों भाई, आज दो साल हमने नौकरी की है। हम खुद, मैं खुद आ, आ, मास्टर की तैयारी कर रहा था, ठीक है, सेकंड ग्रेड की। आज मेरी पढ़ाई चुकना चूर हो गई है। दो साल तक मैंने इस योजना के बारे में, समाज के बारे में काम किया है, सभी भाइयों को मैंने न्याय दिए दिलाया है, रोजगार के लिए अवसरों को आगे बढ़ाया है और सरकार की समस्त योजनाओं को आम जनता तक पहुंचाया है। लेकिन आज सरकार ने हमें ये पीछे हटा दिया। सरकार का यही काम था। कल भी, आज पाँच छः दिन पहले हम जैसे भी भजनलाल भजनलाल जी के पास में भी गए थे, तो उन्होंने बोला कि हमारी एक ही बात है, आप हमारा साथ दो, सरकार का साथ आप दो, हम आपके साथ हैं, उन्होंने बोला था। और दिया कुमारी ने जी कुमारी ने भी यही बात की थी, लेकिन हमारा कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकला। आज कल भी उन्होंने छब्बीस पच्चीस तारीख को सुबह उन्होंने कहा था कि सरकार की कोई भी योजना बंद नहीं करेंगे, लेकिन शाम को यही आदेश आ गया था कि हमें हटा दिया गया। क्यों भाई, ये कौन सा न्याय है? हम हमारा हक मानते हैं, ना किसी से भीख मानते हैं। हमने भीख से मांगे कर ये नौकरी नहीं प्राप्त की है, हमने अपने हक से प्राप्त की है। हम इंटरव्यू भी दे के आए हैं और हमारा एग्जाम भी हुआ इसमें। यही कहना चाहते हैं, हमारी मांगे पूरी करो और बस यही चाहते हैं।
युवा जो है लगातार कह रहा है कि हम भीख नहीं मांग रहे, हमारा हक मांग रहे हैं। युवा कह रहा है कि हमको कोई हमारी योग्यता के आधार पर नौकरी मिली थी, पूरी जो प्रिपरेशन तैयारियां कर रहे थे हम गवर्नमेंट नौकरियों की, वो चकनाचूर हो गई हैं, डिस्टर्ब हो गई हैं। तो अब मेरे हमारे पास कोई रास्ता नहीं है सिवाय आंदोलन के। ऐसे में आप bhajanlalsharma की सरकार को कहीं ना कहीं युवाओं को लेकर जो जोश है उसको, आक्रोश है उसको ठंडा करना होगा और कहीं ना कहीं इनकी मांगों को लेकर पुनर्विचार करना होगा। कैमरा पर्सन रमाकांत शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.